किसान साथियों, ऊटी लहसुन का भाव काफ़ी ज़्यादा है। ऐसे में किसान भाई महंगे भाव का बीज भी खरीद रहे हैं और बुवाई भी करेंगे। लेकिन अगर आप भी ऊटी लहसुन की खेती करने की सोच रहे हैं, आपने भी बीज खरीदा है, आप भी ऊटी लहसुन लगा रहे हैं, तो ऊटी लहसुन की बुवाई के समय कुछ ऐसी बातें हैं या कुछ ऐसी गलतियाँ हैं जो आपको नहीं करना चाहिए। किसानों को इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि ऊटी लहसुन की खेती या बुवाई के समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, कौन सी सावधानियां रखनी चाहिए जिससे किसानों को ऊटी लहसुन की खेती में फ़ायदा हो, उत्पादन ज़्यादा हो, मुनाफा ज़्यादा हो, पैदावार अच्छी हो। किसान भाइयों, वीडियो को अंत तक देखिए। जो नए साथी हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को अन्य किसान दोस्तों तक भी शेयर कीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। किसान भाइयों, अगर आप भी इस साल ऊटी लहसुन लगा रहे हैं तो ऊटी लहसुन लगाने से पहले बीज को अच्छे से सुखा ले। आप जो भी बीज खरीद कर लेकर आए हैं उसकी कलियां अलग करने के बाद बीज को अच्छे से सूखने दे और उसके बाद बुवाई करें। बीज जितने दिन बाहर सूखेगा उतनी ही जल्दी बीज का अंकुरण होगा। जैसे ही आप बुवाई करेंगे जल्दी से जल्दी लहसुन उगकर तैयार हो जाएगा। इसके अलावा किसान भाइयों, ऊटी लहसुन की खेती अगर आप करने जा रहे हैं तो बुवाई का सही तरीका और सही समय आपको पता होना चाहिए। किसान भाइयों, ऊटी लहसुन की खेती अगेती और पचेती दोनों तरह से किसान भाई कर सकते हैं। अगर आपने कोई भी खेत खाली छोड़ा हुआ है तो आप ऊटी लहसुन की बुवाई अगस्त से सितंबर के महीने में कर सकते हैं। हालांकि अभी बरसात ज़्यादा होने के कारण किसान भाई ऊटी लहसुन की बुवाई नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन जैसे ही बारिश रुकती है, खेत से नमी सूखती है, तुरंत आप ऊटी लहसुन की अगेती बुवाई कर सकते हैं। पचेती बुवाई में किसान भाई सितंबर के अंतिम सप्ताह तक ऊटी लहसुन की बुवाई कर सकते हैं। वैसे तो किसान भाई अक्टूबर नवंबर में भी ऊटी लहसुन लगा सकते हैं, लेकिन किसान भाइयों इस साल ऊटी लहसुन ज़्यादा लगने वाला है। ऐसे में आप ज़्यादा पचेती ऊटी लहसुन की बुवाई ना करें, क्योंकि बीज भी काफ़ी महंगा मिल रहा है। ऐसे में अगर आप पचेती बुवाई करते जाएंगे तो हो सकता है कि जब आपकी फसल पककर तैयार हो उस समय पर आपको मंडी में भाव ज़्यादा ना मिले। भाव ज़्यादा नहीं मिलेगा तो आपको फ़ायदा कम, नुकसान ज़्यादा होगा। इसके अलावा ऊटी लहसुन की बुवाई आपको हाथों से चौपाई विधि द्वारा करना है। कली की हाथों से आप खेत में चौपाई कर सकते हैं। किसान भाइयों, आप अगर इस विधि से बुवाई करते हैं तो जो लहसुन का कंद होता है वो मोटा बनता है, वजनदार बनता है। इसके अलावा किसान भाइयों, अगर आप ऊटी लहसुन की अगेती बुवाई कर रहे हैं तो या तो आप खेत में पानी ना भरने दें या आप बेड बनाकर ऊटी लहसुन की बुवाई करें।
क्योंकि जैसे ही आपने क्यारियों में ऊटी लहसुन लगाया, हो सकता है कि लगातार बारिश के चलते क्यारियों में पानी भर जाए। ऐसे में आपके लहसुन का अंकुरण नहीं होगा, लहसुन की कली ज़मीन में ही सड़ जाएगी। या तो अगर आप अगेती बिजाई कर रहे हैं, अगेती लहसुन लगा रहे हैं तो खेत में पानी ना भरने दे, उसी खेत में लहसुन लगाए। साथ ही अगर खेत में पानी का भराव होता है तो आप बेड बनाकर भी लहसुन की खेती कर सकते हैं, जिससे उत्पादन बढ़ता है, लहसुन की साइज भी बढ़िया बनती है। किसान भाइयों, अगर आप भी पहली बार ऊटी लहसुन लगा रहे हैं या किसी भी साल आपने ऊटी लहसुन लगाया है तो बुवाई के समय इन बातों का ध्यान रखिए, जिससे निश्चित तौर पर आपको फ़ायदा होगा। वीडियो को अन्य किसान दोस्तों तक शेयर करें। धन्यवाद।